हेलो गाइस, तो Online Engineering में आप सभी का स्वागत है और आज हम आगे का टॉपिक कवर करेंगे। इससे पिछले वाले लेक्चर्स में हमने स्टडी किया था डिफरेंट टाइप्स ऑफ कोगुलेंट और अब हम अपने सेकंड स्टेजेस पे चलते हैं, that is mixing. तो मिक्सिंग भी देखेंगे डियर हम कि आपको मिक्सअप किस प्रकार से होता है। mixing basin आपके पास बेसिकली दो टाइप के होते हैं, mixing basin having baffle wall और दूसरा होता है मैकेनिकल मिक्सचर और फ्लैश मिक्सचर भी बोलते हैं जिसको। mixing basin जो आपके पास होता है, mixing basin वेफल वॉल, वो कितने प्रकार का होता है डियर? वो आपके पास दो टाइप का होता है। एक होता है आपके पास over and under baffle type और एक होता है around the end baffle type. Clear है? इनको आप horizontal and vertical type baffle wall भी बोल सकते हैं। Mixing basin having baffle wall और मैकेनिकल मिक्सचर। अब जो आज की डेट में जो देखा जाए, जो भी आपके mixing basin है वेफल वॉल के, उनका यूज़ नहीं किया जाता है। प्रेजेंटली टाइम में इनका यूज़ हम नहीं करते हैं, बट जो आज की डेट में आपका प्रेजेंटली जो यूज़ किया जाता है वो आपका मैकेनिकल मिक्सचर और फ्लैश मिक्सचर। बट डियर हम इनको भी पढ़ेंगे क्योंकि एग्जामिनर क्वेश्चन यहाँ से भी पूछ सकता है। क्लियर है? तो आइए देखते हैं, बात करते हैं। हमारे पास यहाँ पे आपके पास ये डायग्राम दिखाए गए हैं और डायग्राम के अंदर आपके पास दो दिए गए हैं। एक दिया गया है आपके पास इस टाइप का बफल वॉल जिसमें आपके पास एक सिंगल है, ये बीच में जो लगी है आपके पास ये क्या लगी है, बफल लगी है, बफल वॉल लगी है। क्या लगी है? बफल वॉल लगी है। This is baffle. ये इनलेट जोन है। अब यहाँ पे इनलेट जोन से आपका वाटर एंटर किया, जो भी आपका रॉ वाटर है इस यहाँ से वो एंटर किया और जैसे ही उसने फ्लो स्टार्ट किया तो इसका फ्लो कैसा रहा, हॉरिजेंटली। वो वफल के एंड तक जाते जाते उसने मूव किया कुछ इस तरह से, कुछ इस तरह से आपका फ्लो होना स्टार्ट हुआ। क्लियर है? और आपका फ्लो कहाँ निकल गया, आउटलेट। तो यहाँ पे सर हुआ क्या, यहाँ पे जो आपका बफल था उसने यहाँ पे एक हिंड्रेंस क्रिएट किया। क्या किया, एक हिंड्रेंस क्रिएट किया ताकि जो आपका फ्लो हो सके वो यूनिफॉर्म मिक्सचर हो सके, कि फ्लो कैसा हो चुके हैं यहाँ पे, एक यूनिफॉर्म मिक्स हो सके। क्लियर है? एक हिंडर्स क्रिएट किया। क्लियर है? This is the horizontally flow type. तो यहाँ पे आपका फ्लो कैसा करवाया उसने, हॉरिजॉन्टली फ्लो करवाया। अगर हम वर्टिकली फ्लो टाइप की बात करते हैं तो यहाँ पे होगा आपके पास कि आपका इनलेट चैम्बर है, इनलेट चैम्बर से आपका वाटर आया और फिर नीचे गया, फिर ऊपर गया, फिर नीचे आया, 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 फिर ऊपर गया, कुछ इस तरह से। किस तरह का बना, एक वर्टिकली फ्लो टाइप का फ्लो बना है। यहाँ पे हॉरिजॉन्टली फ्लो करवाया और यहाँ पे आपने अपने वॉल को, सॉरी फ्लो को वर्टिकली फ्लो करवाया। हॉरिजॉन्टली बफल वॉल में जो आपका फ्लो का डायरेक्शन रहता है वो हॉरिजॉन्टली रहता है और जो वर्टिकली टाइप की बफल वॉल होती है उसमें आपका फ्लो का डायरेक्शन कैसा रहता है, वर्टिकली रहता है। और मैंने आपको बता दिया कि सर बफल वॉल का यहाँ पे मेन काम है आपको फ्लो को हिंड्रेंस क्रिएट करना। हिंड्रेंस क्रिएट होने से आपके वाटर के अंदर वहां पे एक यूनिफॉर्म मिक्सचर बन सके। क्लियर है। अब देखते हैं यहाँ पे इनको वन बाय वन स्टडी करते हैं कि horizontally flow and vertically flow type. Horizontally flow type को हम it is also known as around the end of baffle type, around the end of baffle type भी बोलते हैं कि जो आपका पानी का जो फ्लो होगा वो आपकी फ्लो किसके हो गए, बफल टाइप के एंड तक जा रहा होगा, तभी इसको क्या बोला गया है, is known as the end of the baffle type. उसके बाद आता है vertically flow type. Vertically flow type it is also over and the under the baffle type, over and under the baffle type. Clear है। उसके बाद हम बात करते हैं दूसरी, that is इस जो horizontal flow type of baffle wall होती है इसका मैनर क्या होता है, if the wall is provided, wall को इसलिए प्रोवाइड किया जाता है इन सच ए वे ताकि आपका फ्लो हॉरिजॉन्टली फ्लो कर सके around the end of baffle wall. Around the end of baffle wall is called horizontally flow type mixing basin, और इसीलिए इसको क्या बोला जाता है, horizontally flow type mixing basin बोला जाता है। कहने का मतलब क्या है सर कि जो horizontally flow type baffle wall होती है सर, उसमें जो बफल वॉल को इस तरह से डिजाइन किया जाता है ताकि आपके जो फ्लो का मोशन रहेगा वो कैसा रहेगा, हॉरिजॉन्टली रहेगा। और जो vertically flow type baffle wall होती है इसमें आपको बफल वॉल को इस तरह से प्रोवाइड किया जाता है ताकि आपके वाटर का फ्लो कैसा रहो, वर्टिकली रहे over the under the baffle wall, इसीलिए इस called vertically flow type of mixing basin बोला जाता है डियर। क्लियर है। तो this is the horizontally flow type baffle wall and this is the vertically flow type of baffle wall. But आज की डेट में इनका यूज हम नहीं करते हैं, इनका ऑफ ऑब्ट्यूज कर चुके हैं, ठीक है, ऑब्सोल्यूट कर दिया है dear. Nowadays it is not use, but nowadays इसका नाउ इन दिनों it is not used, इस दिन it is not used, इनका यूज नहीं किया जाता है। क्लियर है इसमें। बट अगर तब भी आपको कोई क्वेश्चनिंग में पूछ लें कि sir horizontally flow type baffle wall better रहेगा या vertically flow type baffle wall better रहेगी, तो यहाँ पे जो आपके पास प्रेफर की जाती है, in this case the best is preferred, किसको प्रेफर करेंगे हम, horizontally flow type, horizontally flow type फ्लो टाइप, ठीक है। हॉरिजॉन्टली जो फ्लो टाइप वेफल वॉल है उसको आप क्या करोगे, प्रेफर्ड करेंगे डियर। क्यों करेंगे? क्योंकि जो ये हॉरिजॉन्टली वाली होती है इसमें जो क्लीनिंग करना, क्लीनिंग ऑपरेशन होता है वो इजीली हो जाता है वफल वॉल। सर ऐसा क्यों? ऐसा इसीलिए कि ताकि सर जो इसकी जो क्लीनिंग करना इजी है, easy to cleaning, easy to cleaning, ये क्या हो जाती है आपके पास, इजी से क्लीन हो जाती है। इसीलिए हम हॉरिजॉन्टली फ्लो टाइप या इसको कह सकते हैं around the end of baffle type use करते हैं। क्लियर है? आगे देखते हैं हम अपने नेक्स्ट आता है मैकेनिकल मिक्सचर। मैकेनिकल मिक्सचर्स में आपके पास एक टैंक होता है, ये टैंक आपके पास रेक्टेंगुलर भी हो सकता है और सर्कुलर भी हो सकता है। This is the inlet zone. Inlet zone से आपका रॉ वाटर आ रहा है, रॉ वाटर को आपने अपने टैंक के अंदर इंट्रोड्यूस करवाया। टैंक के अंदर आपको यहाँ पे एक डिफ्लेक्टिंग वॉल दिख रही है, ठीक है। इसका वॉल का फंक्शन मैं बताऊंगा, वो बाद की बात है। अब यहाँ पे क्या होता है, इस टैंक के अंदर हम एक मैकेनिकली मोटर फिट करते हैं। क्या करते हैं, इलेक्ट्रिक मोटर। तो ये क्या है आपके पास, यहाँ पे हमने एक इलेक्ट्रिक मोटर फिट की हुई है इस पे अंदर, electric motor, that is electric motor. ये क्या है, इलेक्ट्रिक मोटर। और इलेक्ट्रिक मोटर आपकी किससे कंसिस्ट होती है, इंपेलर शाफ्ट से कनेक्टेड होती है। और इंपेलर शाफ्ट आपका किससे कनेक्ट होता है, इंपेलर शाफ्ट से कनेक्ट होता है, इंपेलर से कनेक्ट होता है। या तो इसको इंपेलर बोलो या इसको फैन बोलो आप, इंपेलर फैन। आपने क्या किया कि सर आपने एक सर्कुलर टैंक या रेक्टेंगुलर टैंक लिया और सर उसको एक इलेक्ट्रिक मोटर से कनेक्ट करवाया। इलेक्ट्रिक मोटर को आपने फिर इंपेलर शाफ्ट से कनेक्ट करवाया और इंपेलर शाफ्ट आपकी किससे कनेक्ट है, इंपेलर से, that is fan से कनेक्टेड है। और जहां पे आपकी इंपेलर शाफ्ट है, इंपेलर शाफ्ट के एंड में, इंपेलर शाफ्ट नहीं बोलेंगे हम, इंपेलर के एंड में to connected the coagulant pipe, कि इंपेलर के एंड से हमने क्या कनेक्ट की, कोगुलेंट पाइप की, ताकि इसके अंदर हम कोई भी कोगुलेंट का इंट्रोड्यूस करवा सके, कि जो भी आपने कोगुलेंट यहाँ पे डालना उसको आप इसके अंदर डाल सके, ठीक है। अब देखिएगा अब क्या होगा डियर, यहां से आपका इनलेट वाटर से जो भी पानी आया होगा और इधर से आपने कोगुलेंट मिक्सअप डाला होगा। अब जब यहां पे आपके पास दोनों वाटर, एक तो रॉ वाटर मिलेगा और एक कोगुलेंट मिलेगा। जैसे ही आपने इलेक्ट्रिक मोटर को आप ओपन करेंगे तो आपका इंपेलर शाफ्ट रोटेट करेगा, इंपेलर शाफ्ट रोटेट करेगा तो आपका पंखा घूमेगा, पंखा घूमेगा तो यहाँ पे आपके पास रॉ वाटर प्लस कोगुलेंट की मिक्सचर होगी। क्या होगा, रॉ वाटर और कोगुलेंट आपस में क्या करने की कोशिश करेंगे, मिक्सअप होने की कोशिश करेंगे। और मिक्सअप होते होते कुछ टाइम तक क्या रखेंगे हम उसको, मिक्स करेंगे। पहले आपको इलेक्ट्रिक मोटर उसको घुमाते रहे घुमाते रहे तेज स्पीड से, आरपीएम से 100 टू 120 आरपीएम से उसको रोटेट करते रहे। और एक टाइम आएगा कि यहाँ से एक ड्रेन वॉल भी हम प्रोवाइड करते हैं। ड्रेन वॉल क्या बोलेंगे उसको, ड्रेन वॉल्व भी, ड्रेन वॉल्व। ड्रेन वॉल्व क्या होता है कि ये रिमूव करता है आपके sludge को। ड्रेन वॉल्व क्या करता है, टू रिमूव the sludge. क्या करता है sir, to remove the sludge, आपके sludge को रिमूव करता है। ठीक है, अब जो भी आपके यहाँ पे sludge इकट्ठा हुआ होगा उस sludge को आप किससे किससे बाहर करोगे, अपने ड्रेन वॉल से बाहर कर दोगे। और जो भी आपका क्लीन वाटर रहेगा वो कुछ अपर लेयर में आपको कुछ इस तरह से मिलेगा। ठीक है, और अपर लेयर से आप उसको क्या कर दोगे, आउटलेट कर दो अपने flocculator यानी कि फ्लॉकुलेशन टैंक के अंदर। क्लियर है। यहाँ पे सर जो ये डिफ्लेक्टिंग वॉल है, ये डिफ्लेक्टिंग वॉल मैंने इसीलिए लगाई गई है कि ताकि सर आपका रॉ वाटर कि बार बार अगर रॉ वाटर आ रहा है तो रॉ वाटर आपका जब एक बार ये एक साइकिल आपका रोटेट कर रहा है तो साइकिल तब तक कंप्लीट ना हो, जब तक वो कंप्लीट हो जाएगा तब तक आपका वो पानी बाहर निकल जाएगा और रॉ वाटर का पानी वो दोबारा से एंटर नहीं कर पाएगा। तो डिफ्लेक्टिंग वॉल एक तरह से आपका क्या कर रही है, आपके रॉ वाटर को और आपके क्लीन वाटर को सेपरेटली डिवाइड कर रही है। यानी कि इस वॉल से इधर आपका गंदा पानी रहेगा और इस वॉल से उधर को आपका फंक्शनिंग चालू रहेगा जिस पे आप कार्य करते हैं, कार्य होगा आपका। यहाँ पे ये पंखा घूमेगा, यहाँ पे आपके पास जो भी पार्टिकल्स होंगे वो कोशिश करेंगे इसको हम 10 to 30 minutes के लिए, 1 to 3 minute के लिए इसकी मिक्सिंग करेंगे। क्लियर है। उसी तरह से हम देखते हैं आगे। इसी तरह से मैंने एक पॉइंट लिखे हैं मैकेनिकल मिक्सचर और फ्लैश मिक्सचर के। पहला पॉइंट लिखा है कि flash mixture consist of rectangular और सर्कुलर टैंक। यही मैंने बात किया कि किससे हो सकता है, रेक्टेंगुलर का हो सकता है और सर्कुलर का हो सकता है। Which provided with impeller, जो किससे प्रोवाइड होता है, इंपेलर। इंपेलर किससे फिक्स होता है, आपके पास एक फैन से फिक्स होता है। ठीक है। The impeller is a device by a electric motor and rotated at a high speed। और जैसे ही हम इलेक्ट्रिक मोटर को रोटेट करते हैं, इलेक्ट्रिक मोटर को ऑन करते हैं तो आपकी इंपेलर रोटेट होना स्टार्ट हो जाता है। ठीक है। The raw water is separately brought from the inlet and deflecting towards the impeller by deflecting valve। ठीक है। और रॉ वाटर को आप सेपरेटली किससे करते हैं, एक डिफ्लेक्टिंग वॉल आपने लगाई है, ठीक है, उसके through. The raw water and coagulant are mixed vigorously and flash mix, कि जो भी आप रॉ वाटर में जो भी कोगुलेंट ऐड करोगे उनको आप बहुत अच्छे से मिक्स करोगे, तब तक मिक्स करेंगे जब तक वो पूरी तरह से क्या ना हो जाए, उसके अंदर घुल ना जाए। ठीक है, this is. आगे देखते हैं नेक्स्ट कि the intensity of mixing depends upon the temporal mean gradient. ठीक है, कि जो आपके पास जो इंटेंसिटी होती है किसकी, फ्लो मिक्सिंग की वो डिपेंड करती है टेम्पोरियल मीन वेलोसिटी ग्रेडियंट पे। किस पे डिपेंड करती है? टेम्पोरियल मीन वेलोसिटी ग्रेडियंट पे डिपेंड करती है। ये टेम्पोरियल मीन वेलोसिटी ग्रेडियंट क्या होगा कि जब आपका पार्टिकल्स फ्लो कर रहे होंगे, यानी कि आपके मिक्सिंग हुआ होगा, तो एक पार्टिकल होगा वहां पे, एक पार्टिकल तो नहीं होंगे, बहुत सारे पार्टिकल होंगे। तो एक पार्टिकल ऐसा होगा जिसकी वेलोसिटी होगी v1 और एक पार्टिकल ऐसा होगा जिसकी वेलोसिटी होगी v2। तो इन दोनों के बीच में कोई भी डिस्टेंस भी होगा, that distance is x। तो this is called temporal mean velocity. तो टेम्पोरियल मीन वेलोसिटी क्या हुआ? Relative velocity between the particles. तो ये हुआ आपके पास, जिसको मैं g से डिनोट करता हूं, that is relative velocity between the particles, relative velocity between the particles to the distance, to the distance. तो मैं यहां लिख सकता हूं that is del S by del V, और del S by del V क्या है यहां पे V2 minus, sorry, तो हम लिख सकते हैं इसको, सॉरी इस तरह से नहीं, इस तरह को लिख सकते हैं, change in velocity with respect to distance is that is v2 minus v1 is that is x। Clear है? कुछ इसी तरह से है आपके पास relative velocity between the particle dv by ds, और वेलोसिटी कितनी है v2 minus v1, ठीक है, डिवाइड बाय डिस्टेंस, डिस्टेंस कितना है x। तो वेलोसिटी किस में आएगी आपके पास मीटर पर सेकंड में, और x किस में आएगा आपके पास, डिस्टेंस किस में आएगा मीटर में। तो यहां से क्या आ गया आपके पास सेकंड इनवर्स। तो टेम्पोरियल मीन वेलोसिटी की यूनिट क्या रहेगी आपके पास, टेम्पोरियल मीन वेलोसिटी यानी कि g is second inverse, ठीक है। तो इसकी यूनिट हो जाएगी आपके पास that is second inverse. Clear है? क्लियर है। तो यहां से हमें एक चीज रिलेशन पता लगी, एक not point हमसे यहां से मिल गया कि जो सर इंटेंसिटी रहेगी, not point क्या है आपके पास, not point है कि जो इंटेंसिटी है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू जी है। जी मतलब टेम्पोरियल मीन वेलोसिटी के है। तो इसका मतलब है सर कि अगर जी बढ़ेगा तो ऑब्वियसली बात आपकी एफिशिएंसी भी क्या होगी, इंक्रीज होगी। तो इस not point को आप क्या कर लो, कैप्चर कर लो। क्लियर है? उसके बाद नेक्स्ट रहता है कि इसका जो फ्लो होता है, यानी कि आपके जो पानी का यानी कि रो वाटर का जो फ्लो होता है, it is also depends upon power. अब ऐसा तो नहीं होगा डियर, क्योंकि जब आपकी यहाँ पे इंपेलर रोटेट कर रही होगी तो कहीं ना कहीं उसकी पावर पे भी डिपेंड करेगा, यानी कि आपका जो टर्बुलेंस होगा वो किसी ना किसी चीज पे तो डिपेंड कर रही होगा, यानी कि तो टर्बुलेंस आपकी पावर पे भी डिपेंड कर रहा होगा कि आपने वहां पे कितनी पावर जनरेट की है। क्लियर है? तो ये चीज ही हम यहाँ पे लिख लेंगे। तो यहाँ पे the turbulence, तो मैं ये पॉइंट लिख के बनाना चाहूं, the turbulence and intensity Turbulence and intensity of mixing also depends upon किस पे डिपेंड करती है? डिपेंड्स अपॉन पावर, वो पावर पे भी डिपेंड करती है। तो कहने का मतलब क्या है इसका? इसका कहने का मतलब ये है कि जो intensity is directly proportional to G and intensity is directly proportional to power. Clear है? तो इसका हम कंबाइंड रिलेशन देखें यहाँ पे, तो कंबाइंड रिलेशन क्या हो जाएगा? तो G is directly proportional to P। G किसके हो जाएगा? G is directly proportional to P। Clear है? तो यहां पे अगर देखा हम तो G is equal to relation बनाएं, that is mu upon P, mu into P divided by V। Clear है? G क्या है? टेम्पोरियल मीन वेलोसिटी है आपके पास, और V क्या है? Volume of the mixture. V क्या है? Volume of the mixture है, ठीक है, जो किस में होगा? मीटर क्यूब में हो गया। और P क्या है आपके पास? P है that is power, और पावर किस में होगी आपके पास? वाट के अंदर। और म्यू क्या है आपके पास? Dynamic viscosity. Mu क्या है? डायनामिक विस्कोसिटी, जो किस में होगी? Newton second per metre square में होगी। क्लियर है? तो ये रिलेशंस है जो आपको काफी ज्यादा ध्यान रखने हैं। क्लियर है? आगे देखते हैं मूव, कुछ इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है कि जो डिटेंशन टाइम होता है टैंक का, मैंने अभी भी बताया था आपके पास कि 1 to 3 minute, 1 to 3 minute मतलब 60 सेकेंड टू 180 सेकेंड, ये रहता है इसका डिटेंशन टाइम। उसके बाद स्पीड ऑफ इंपेलर, और स्पीड ऑफ इंपेलर कितनी होती है? 100 to 200 RPM। H by B ratio 1:1 to 3:3 1, किसके लिए? रेक्टेंगुलर टैंक के लिए। किसके लिए? रेक्टेंगुलर टैंक के लिए। उसके बाद जी बोले तो टेम्पोरियल मीन वेलोसिटी, तो टेम्पोरियल मीन वेलोसिटी ग्रेडियंट कितना होगा? 700 टू 1000 सेकेंड इनवर्स। ठीक है, ये पूछा जाता है कि जी इनवर्स कितना रहेगा आपके पास? 700 टू 1000 सेकेंड इनवर्स। क्लियर है? तो इस तरह से आपको ये चीजें ध्यान रखनी थी। तो पिछले लेक्चर्स में आपने स्टडी किया था कोगुलेंट, और coagulant is the under of feeding device के अंदर आता है कि जो आपका पहला स्टेजेस था, पहले स्टेजेस में हमने फीडिंग किया था, और फीडिंग आपका दो तरीके से हो सकता है, या तो आपका केमिकल वहां पे ड्राई फॉर्म में हो सकता है या फिर वेट फॉर्म में हो सकता था। क्लियर है? अब यहाँ पे हम सेकंड स्टेज की बात करेंगे, that is the mixing. Clear है? तो मिक्सिंग की हम अगर बात करते हैं यहाँ पे, तो mixing basin आपके पास दो टाइप के होते हैं। पहला रहता है कि mixing basin having baffle wall type, और दूसरा रहता है आपके पास मैकेनिकल मिक्सचर कहो या फ्लैश मिक्सचर टाइप कहो। क्लियर है?
अगर हम mixing basin having baffle wall type की बात करते हैं तो ये भी आपके पास दो टाइप का हो सकता है, over end and under baffle type and around the end of baffle type. These are both is horizontally and vertically baffle type. Clear है? Now days आज के दिनों में इनका यूज नहीं किया जाता है, इनको अब ऑब्सोल्यूट कर दिया गया है। आज के दिन में जो ज़्यादातर यूज़ किया जाता है वो है आपके पास मैकेनिकल मिक्सचर और फ्लैश मिक्सचर रहता है, बट हम स्टडी इसकी दोनों की करेंगे। तो यहाँ पे मैंने आपके पास दोनों ही लेके आया हूँ। This is the horizontal flow type baffle wall and this is the vertical type of baffle wall. तो मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, ये क्या है आपके पास horizontal type of baffle wall and दूसरी है आपके पास vertical type of baffle wall. Clear है? अगर ये आपको यहां पे दिख रहा होगा, ये आपका इनलेट पॉइंट है। कौन सा पॉइंट है? इनलेट पॉइंट है। और सर जो आपको ये छोटी छोटी स्लिट दिखाई दे रही होगी, ये स्लिट है आपके पास, that is baffle. ये क्या है आपको दिखाई दे रही है जो आपको ये है स्लिट। ये क्या करती है आपका, ये आपको एक हिंड्रेंस क्रिएट करती है। हिंड्रेंस एंड हिंड्रेंस बोलो या डिस्टर्बेंस क्रिएट करती है या फिर टर्बुलेंस क्रिएट करती है। इतने सारे नाम बता दिए, अब तो ये होगा कि क्या करती है सर, या तो हिंड्रेंस क्रिएट करेगी या आपके टर्बुलेंस क्रिएट करेगी या फिर डिस्टर्बेंस क्रिएट करती है आपके फ्लो मिक्सिंग में। क्लियर है? ताकि आपके जो फ्लो का मोशन बना रहे, कैसा बना रहे, यूनिफॉर्म बना रहे। क्लियर है? उसी तरह से यहाँ पे एक अपॉइंटमेंट इनलेट पॉइंट से आई और जैसे ही पाइप के एंड तक चली जाती है, एंड से मतलब बफल वॉल के एंड तक गई, फिर रोटेट होते हुए ऊपर गई, तो एक तरह से यहाँ पे किस तरह का फ्लो होना शुरू हुआ है, एक यूनिफॉर्म फ्लो बनना शुरू हुआ है। ठीक है, that is known as horizontal type baffle wall. Vertical type of baffle wall में आपके पास दो अपार्टमेंट होता है, apartment A and apartment B। तो यहाँ पे जो भी आप इनलेट से जो पानी आएगा वो बफल वॉल के एंड तक गुजरता हुआ फिर ऊपर जाएगा, फिर मतलब एक तरह से आपके पास वर्टिकली फ्लो रहता है। यहाँ पे कैसा फ्लो रहता है, वर्टिकली फ्लो रहता है। ठीक है, और बफल वॉल यहाँ पे क्यों, ताकि इसमें एक हिंड्रेंस क्रिएट हो। हिंड्रेंस क्रिएट मीन्स यहाँ पे आपके पास आपके फ्लो की यूनिफॉर्म मिक्सिंग हो सके। तो this is the horizontal type of baffle wall and this is the vertical type of baffle wall. इसको किस तरह से डिजाइन किया जाता है, इनको इस प्रकार से डिजाइन किया जाता है कि जो आपके वाटर का फ्लो रहेगा, यानी कि अगर मैंने इसको हॉरिजॉन्टल बोला तो इसका मतलब क्या है कि जो आपके वाटर का फ्लो रहने वाला है वो किस डायरेक्शन में रहने वाला है, हॉरिजॉन्टली डायरेक्शन में रहने वाला है।
अगर मैंने इसको वर्टिकल बफल वॉल बोला तो इसमें हम जो बफल वॉल को इस तरह से इंट्रोड्यूस करेंगे ताकि मेरा जो रॉ वाटर का फ्लो है वो कैसा हो सके, वर्टिकली रह सके। क्लियर है? तो आइए जानते हैं इसके बारे में। हॉरिजॉन्टली फ्लो को हम बोल सकते हैं is known as around the end of baffle type. क्या बोल सकते हैं इसको? Around the end of baffle type बोल सकते हैं। उसी तरह से वर्टिकल फ्लो टाइप की बात करते हैं तो इसको बोला जाता है over and under the baffle type, over and under the baffle type. Clear है? If the, अब देखिएगा इसमें क्या लिखता है हॉरिजॉन्टल फ्लो कि if the flow of wall is provided in such a way that the flow is horizontally around the end of baffle wall, कि आप अपनी बफल वॉल को यहाँ पे इस तरह से इंट्रोड्यूस करेंगे कि जो आपके वहाँ पे वाटर, रॉ वाटर का फ्लो हो वो कैसा हो, हॉरिजॉन्टली हो। जब हॉरिजॉन्टली हो तो इसी को हम बोलेंगे is called horizontally flow type mixing basin. Clear है? अब उसी तरह से हम वर्टिकल फ्लो की बात भी करते हैं कि यहाँ पे जो भी बफल वाल है वो इस प्रकार से कंस्ट्रक्टेड होनी चाहिए कि जो आपके वाटर का फ्लो हो सके वो कैसा रहे, वर्टिकली रहे। तो लिखिएगा if the baffle wall is provided in such a way that the water flows vertically over the under the baffle wall is called vertically flow type of mixing basin. Clear है? अब देखा जाए इसमें nowadays it is not used, आजकल के समय में इसका यूज नहीं करते हैं, अब इसको अब्सोल्यूट कर दिया गया है, nowadays it is not used. Clear है? सेकंड पॉइंट, बट तब भी अगर आपको कोई बोल दिया जाए कि इन दोनों में से चूज करो कि बेटर कौन सा है, तो जो बेटर रहता है आपके पास वो हॉरिजॉन्टली फ्लो टाइप बेसन रहता है। क्यों रहता है? क्योंकि इसका जो क्लीनिंग करना इजीली रहता है और जो वर्टिकली फ्लो टाइप है उसको क्लीनिंग करना थोड़ा डिफिकल्ट रहता है। तो यही लिखा, in this case the best preferred horizontally flow type baffle wall. ठीक है। उसके बाद ये क्यों सर इजी टू क्लीन, क्योंकि ये क्या हो जाता है आपका इजी से क्लीन हो जाता है। तो ये हमने देखे थे अपने कुछ टाइप के tank, that is horizontal flow mixing basin and vertically flow mixing basin. आगे हम बात करते हैं सेकंड टाइप की, that is known as mechanical mixture की। क्लियर है? अब मैकेनिकल मिक्सचर जो आपके पास होता है ये आपके पास रेक्टेंगुलर टैंक भी हो सकता है और एक सर्कुलर टैंक भी हो सकता है। ये आपका इनलेट है और दूसरी तरफ आपका आउटलेट है। इसमें क्या होता है कि जो आपके टैंक के टॉप पार्ट पे हम किससे कनेक्ट करते हैं, हम इलेक्ट्रिक मोटर से कनेक्ट करते हैं। किससे सर? इलेक्ट्रिक मोटर से इसको कनेक्ट करते हैं। तो मैं लिख देता हूं सर इलेक्ट्रिक मोटर।
इलेक्ट्रिक मोटर, ठीक है। और इलेक्ट्रिक मोटर से यहाँ पे एक इंपेलर शाफ्ट कनेक्ट होता है और इंपेलर शाफ्ट से यहाँ पे एक इंपेलर कनेक्ट होता है। इंपेलर मींस जिसको आप फैन बोल सकते हैं, फन भी बोल सकते हैं, ठीक है, या पंखे भी बोल सकते हैं, या इंपेलर ही रहने दो, ठीक है, फैन बोल दो आप, ज़्यादा बेटर रहेगा, मैं फैन लिख देता हूँ, ठीक है। देखिएगा इलेक्ट्रिक मोटर को कनेक्ट करवाया आपने टैंक के टॉप पार्ट पे कहीं से तो कनेक्ट करवाया होगा, उसके साथ में आपने इंपेलर शाफ्ट कनेक्ट करवाई, इंपेलर शाफ्ट से आपने एक फैन को कनेक्ट करवाया जो रोटेट करेगा, और इस फैनर शाफ्ट के एंड से आपने क्या कनेक्ट किया, एक कोगुलेंट पाइप कनेक्ट की। ये कौन सी पाइप है यहाँ पे, ये कोगुलेंट पाइप कनेक्ट की। सर ये कोगुलेंट पाइप क्यों कनेक्ट की? भाई जो भी आपके यहाँ इनलेट से जो रॉ वाटर आएगा उसमें हो सकता है काफ़ी ज़्यादा कोलाइडल इंप्योरिटीज़ होगी। अब इन कोलाइडल इंप्योरिटीज़ को तो सेटल करवाना होगा कहीं ना कहीं, तो जो हम क्या करेंगे यहाँ से कोई ना कोई कोगुलेंट डालेंगे। तो कोगुलेंट हो सकता है आपके पास कॉपर्स हो सकता है, एल्युमिनियम हो सकता है, लाइम हो सकता है, एलम हो सकता है, सोडियम एल्यूमिनेट हो सकता है, कोई भी हो सकता है। जैसे ही आपने इसको एंटर करवाया और यहाँ से जो भी आपका रॉ वाटर आया तो आपस में वो क्या करेगा, प्रॉपर मिक्सिंग करेगा। आपने अपने इलेक्ट्रिक मोटर को ऑन किया, ऑन करने से क्या होगा, यहाँ पे मिक्सअप होना स्टार्ट होगा, और यहाँ पे जो मिक्सिंग का जो प्रोसेस रहता है वो बहुत फास्ट रहता है। कैसा प्रोसेस रहता है यहाँ पे, काफ़ी फास्ट से यहाँ पे मिक्सिंग होती रहेगी, होती रहेगी, होती रहेगी, और एक स्टेजेस पे हम कभी कभी यहाँ पे एक इनलेट भी बाहर से कुछ ड्रेन वॉल भी प्रोवाइड कर देते हैं। क्या प्रोवाइड कर देते हैं, ड्रेन वॉल भी प्रोवाइड कर देते हैं। सर ये ड्रेन वॉल क्या करता है कि जो भी आपका sludge होता है उसको रिमूव करता है। यह है ड्रेन वॉल। ड्रेन वॉल क्या करता है सर हमारा, ड्रेन वॉल क्या करता है, टू रिमूव the sludge, ये करता है आपका to remove the sludge. Clear है। अब देखिएगा, अब जब यहां पे ये पार्टिकल्स आपस में मिक्सअप होंगे तो हर पार्टिकल की वेलोसिटी डिफरेंट डिफरेंट होगी। मैं क्या बोल रहा हूं कि यहां पे बहुत सारे पार्टिकल्स हैं, जब आपने अपनी इलेक्ट्रिक मोटर को ऑन कर दिया, इलेक्ट्रिक मोटर को ऑन करने से आपका पंखा घूमना शुरू हुआ और पानी का मिक्सअप भी, पानी पूरी तरह से आपका घुलना शुरू हुआ, आपने वहां पे कोगुलेंट भी डाला, तो पार्टिकल्स अपनी अपनी वेलोसिटी से रोटेट करेंगे। जो यहाँ पे जो वेलोसिटी रहेगी उन दोनों पार्टिकल्स के बीच की, that is known as, उसको बोलेंगे हम temporal mean velocity gradient. Temporal mean velocity gradient क्या होता है, ये it is the relative distance between, कि दो वेलोसिटी के बीच के डिस्टेंस, कि मान लेते हैं आपके पास यहाँ पे एक पार्टिकल ये है, दूसरा पार्टिकल ये है, हो सकता है इस पार्टिकल की वेलोसिटी v1 हो सकती है, इस पार्टिकल की वेलोसिटी v2 हो सकती है, और इन दोनों का जो डिस्टेंस हो सकता है वो x हो सकता है। तो यहाँ पे मेरे पास जो g बनेगा, टेम्पोरियल मीन वेलोसिटी ग्रेडियंट जो बनेगा यहाँ पे, that is v2 minus v1 divided by 2।
ठीक है, तो मैं कह सकता हूं relative velocity between the particles to distance. ठीक है, तो यहां पे ये हो गया, तो मैं लिख सकता हूं that is del v by del s, change in velocity with respect to distance. तो ये हो गया आपके पास टेम्पोरियल मीन वेलोसिटी। अभी आगे आएगा, कोई बात नहीं। उसके बाद सर आपने यहाँ पे एक डिफ्लेक्टिंग वॉल भी लगाई है। डिफ्लेक्टिंग वॉल का सबसे मेन जो रोल है यहाँ पे कि जो भी रॉ वाटर आपका, अब देखिएगा यहाँ पे इसको दो पार्ट में कन्वर्ट कर रहा है, ये दो पार्ट में क्या कर रहा है आपके दो पार्ट में ये डिवाइड कर रहा है। कौन सा आपका ये वाली डिफ्लेक्टिंग वॉल क्यों कर रहा है? क्योंकि सर इससे हमारे पास रॉ वाटर को सेपरेट हो गया। अब ये रॉ वाटर तो इधर रहा और जो आपने जिसको मिक्सअप किया कोगुलेंट के साथ और दूसरी तरफ रहा, तो ये क्या करेगा आपके रॉ वाटर को सेपरेट करेगा। ठीक है, और होना भी जरूरी था भाई, ऐसा तो नहीं होगा कि आप यहाँ पे मिक्सअप कर रहे हो और वही दोबारा से यहाँ पे रॉ वाटर मीट कर रहा है। एक साइकिल प्रॉपर हो जाने के बाद ही आप दूसरा रॉ वाटर इसके अंदर डालोगे। क्लियर है कि आपने पहले 1000 लीटर का ही साइकिल, 1000 लीटर का वाटर ही ट्रीट किया तो 1000 लीटर को कंप्लीट होने देंगे, फिर उसके बाद, क्लियर है। तो इस तरह से यहाँ पे एक sludge फॉर्म हो जाएगा, जैसे ही मिक्सअप होगा और उस sludge को हम ड्रेन वॉल कर से बाहर निकाल देंगे। क्लियर है। अब देखिएगा यहाँ पे मैंने कुछ पॉइंट्स लिखे हैं कि मैकेनिकल मिक्सर और flash mixer. A flash mixer consist of rectangular और सर्कुलर। मैंने पहले भी कहा था कि ये आपके पास एक रेक्टेंगुलर भी हो सकता है भाई और सर्कुलर भी हो सकता है। सेकंड पॉइंट है which provide with the impeller. इससे हम इंपेलर प्रोवाइड करते हैं fix to the impeller shaft, जो फिक्स किया जाता है इंपेलर शाफ्ट से। The impeller is driven by an electric motor and it to rotate at high speed. और वैसे ही वो हाई स्पीड से रोटेट करता है, आरपीएम की स्पीड से रोटेट करता है 100 टू 120 आरपीएम। क्लियर है। The raw water is separately brought from the inlet and deflecting towards the impeller by deflecting valve. Clear है। The raw water and coagulant, कि जब रॉ वाटर कोगुलेंट को जब आप मिक्सअप करेंगे तो विगरसली एंड फ्लैश मिक्स करेंगे। ठीक है, उनको बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे, ऐसा नहीं कि आपने ऊपर ऊपर से उनको मिक्स किया, पूरी तरह से उनका पूरा घोल बना देंगे। जैसे फॉर एग्जांपल आप अपने चाय में चीनी डालते हैं तो चीनी जब तक वो पक ना जाए, अच्छे से ना हो जाए, तब तक आप उसको क्या करते रहते हो, पकाते रहते हो। ठीक है, तो इसका मतलब भी यही है कि इसको तब तक करते जाओ तब तक वहाँ पे एक प्रॉपर तरीके से एक अच्छा मिक्सअप ना हो जाए। क्लियर है। उसके बाद नेक्स्ट रहता है the intensity of mixing depends on the temporal mean velocity gradient, कि जो इंटेंसिटी होगी आपकी फ्लो मिक्सिंग की वो किस पे डिपेंड करेगी आपके पास, टेम्पोरियल मीन वेलोसिटी ग्रेडियंट पे। तो टेम्पोरियल मीन वेलोसिटी ग्रेडियंट मैंने आपको बताया कि मान लो एक पार्टिकल ये है, दूसरा पार्टिकल ये है, हो सकता है इस पार्टिकल की वेलोसिटी v1 है, हो सकता है इस पार्टिकल की वेलोसिटी v2 है, और इनके बीच का डिस्टेंस जो है वो x है। क्लियर है। तो टेम्पोरियल मीन वेलोसिटी क्या हुआ, temporal mean velocity Gradient क्या हुआ, g, relative velocity between the particle, relative velocity between the particles, between the particles divided by distance, distance between them। ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा आपके पास, del v by del s। तो del v by del s that is v2 minus v1 divided by x, कुछ ऐसा ही हुआ। अब v2 minus v1 किस में होगा आपके पास, मीटर पर सेकंड में। क्लियर है। और डिस्टेंस किस में होगा, मीटर में होगा। तो इसकी यूनिट क्या होगी आपके पास, सेकंड इनवर्स। तो टेम्पोरियल मीन वेलोसिटी ग्रेडियंट की यूनिट क्या हुई आपके पास, सेकंड इनवर्स। क्लियर है। अब ऐसा तो नहीं है कि सर पार्टिकल की अलग अलग वेलोसिटी है उस पर भी मतलब वहां से हमारा रिलेशन आ गया कि सर ये जी पे भी डिपेंड करेगा। अब क्या होता है कि जब यहाँ पे आपके पास ये जो इंपेलर है, इंपेलर शाफ्ट के साथ आपका इंपेलर कनेक्ट है, तो कहीं ना कहीं ये जो इंपेलर की पावर पे डिपेंड करेगा कि आपने इलेक्ट्रिक मोटर से कितनी पावर यहाँ पे प्रोड्यूस की गई है। आपने यहाँ पे 2 to 5 जितनी भी मेगावाट की आपने यहाँ पे प्रोवाइड की होगी उतनी आप देखेंगे यहाँ पे। क्लियर है। ये तो तभी पता लगेगा कि कितनी आप वहां पे डाल रहे हैं पावर। तो ये भी एक फंक्शन हो सकता है कि it is also depends upon, ये किस पे भी डिपेंड करती है, आपकी पावर पे भी डिपेंड करती है। तो यहाँ पे हम इस पॉइंट को कवर करें अभी, तो इसका मतलब क्या हुआ यहाँ पे, इसका मतलब ये हुआ सर कि नोट पॉइंट डाल के लिख लेते हैं कि जो सर I है is directly proportional to g, कि अगर आपकी इंटेंसिटी बढ़ेगी तो ऑब्वियसली बात है आपकी टेम्पोरियल मीन वेलोसिटी ज़्यादा होगी। इसका मतलब है कि सर जी बढ़ेगा तो ऑब्वियसली बात है आपकी एफिशिएंसी क्या होगी, इंक्रीज होगी। तो this is the first note point. तो ये हो जाएगा आपका फर्स्ट नोट पॉइंट। क्लियर है। अब सेकंड नोट पॉइंट की हम बात करते हैं कि ये किस पे डिपेंड करता है, the turbulence and intensity mixing also depend upon power input. तो जो भी आपके वाटर का फ्लो है यानी कि टर्बुलेंस, तो लिखूंगा मैं turbulence and flow intensity and intensity of mixing, intensity of mixing is also depends upon Depends upon power. किस पे डिपेंड करते हैं आपकी पावर पे, ठीक है। तो यहाँ पे जो पावर होगा that is P पे। तो यहाँ पे जो P का जो फॉर्मूला रहेगा आपके पास, पावर का फॉर्मूला रहेगा G mu V, ठीक है। अब देखिएगा यहाँ पे this is the power, ठीक है। तो यहाँ पे देखिएगा कि सर V क्या है आपके पास, volume of the mixing basin. ये क्या है आपके पास, volume of the mixing basin. Volume of the mixing basin किस में होगा सर, मीटर क्यूब में। म्यू क्या है सर हमारे पास, डायनामिक विस्कोसिटी, डायनामिक विस्कोसिटी, और डायनामिक विस्कोसिटी की unit newton second per metre square. Clear है। उसके बाद जी क्या है sir, temporal mean velocity gradient, temporal mean velocity gradient, velocity gradient. Clear है। अब देखिए अगर मैं यहां से g निकालना चाहूं तो g क्या हो जाएगा आपके पास, g is equal to root of P divided by mu V. This is the temporal mean velocity. तो इसको भी क्या कर लेते हैं हम, कैप्चर कर लेते हैं, ठीक है। तो ये सेकंड फार्मूला भी आपके पास यहाँ पे मिल गया है। तो इसका मतलब क्या हुआ यहाँ पे, इसका मतलब साफ साफ हुआ कि जो आपके पास इंटेंसिटी है, इसका मतलब साफ साफ ये हुआ, यहाँ से हम सेकंड नोट निकाले अगर, इसका मतलब ये हुआ कि सर नोट पॉइंट डाल के लिख लेते हैं इसको। नोट पॉइंट में क्या है, पहला नोट पॉइंट कि sir G is directly proportional to P, ठीक है। सॉरी यहां पे लिखो कि I is directly proportional to G and I is directly proportional to P, कुछ ऐसा ही है। तो यहां से एक रिलेशन बन के आता था हमारे पास, that is, वो रिलेशन होता है G is directly proportional to P, और G is directly proportional to का रिलेशन क्या बन के आया आपके पास, this relation. Clear है। तो ये चीजें रखनी है जो काफी आपके पास एग्जामिनर पूछ सकता है। क्लियर है। और टेम्पोरियल मीन वेलोसिटी की यूनिट क्या रहेगी आपके पास, इसकी यूनिट रहेगी सर सेकंड इनवर्स। क्लियर है। अब देखते हैं आगे बात करते हैं हम, नेक्स्ट आती है आपके पास कुछ कि जो detention time of the tank होता है 1 to 3 minute होता है। इसका डिटेंशन टाइम कितना होता है, 1 से 3 मिनट होता है, यानी कि 60 सेकेंड टू 180 सेकेंड होता है। क्लियर है। अगर स्पीड ऑफ इंपेलर देखें तो 100 टू 200 RPM रहता है। अगर यहाँ हम H to B ratio देखें, H to width, height to width देखें 1:1 टू 3:1, किसके लिए, रेक्टेंगुलर टैंक के लिए। क्लियर है। अगर यहाँ पे टेम्पोरियल मीन वेलोसिटी ग्रेडियंट की बात देखें तो 700 टू 1000 सेकेंड इनवर्स, बट ये कई बुकों में यह भी लिखने को मिलेगा आपके पास 500 टू 1000 second inverse, ठीक है। तो ये डाटा में कंफ्यूज नहीं होना, ठीक है। तो आपने मोस्टली रखना 500 टू 1000 सेकेंड इनवर्स। पूछा जाता है आपके पास कि temporal mean velocity of gradient of mixing basin it varies from, तो क्या से वेरी करेगी, या तो 700 टू 1000 पर सेकंड करेंगे या 500 टू 1000 सेकंड इनवर्स करेंगे। क्लियर है? तो इस तरह से हमारा ये कंप्लीट होता है। अब आप चलते हैं अगले डिवाइस के ऊपर, और अगला डिवाइस है हमारा flocculator और फ्लकुलेशन टैंक। या तो इसको flocculator बोला जाएगा या इसको फ्लकुलेशन टैंक बोला जाएगा। यहाँ तक आपने पहले यहाँ पे फ्लैश मिक्सिंग तक आपने वर्क कर लिया था। थोड़ा सा मैं फ्लैश मिक्सिंग पे ऊपर आपको ध्यान ले जाऊं कि सर यहाँ पे फ्लक्स मिक्सिंग में क्या था, आपके पास एक ही फैन लगा हुआ था, यानी कि एक ही इम्पेलर था। अब आगे क्या होता है अगले डिवाइस में फ्लकुलेशंस में, और ये क्या था आपके पास एक फास्ट, यानी कि यहाँ पे जो प्रोसेस हो रहा था वो काफ़ी फास्ट हो रहा था, ठीक है। बट अगला जो प्रोसेस आने वाला है आपका फ्लकुलेशन है, यहाँ पे एक ही फैन चल रहा है, वहाँ पे आपके पास इस प्रकार से तीन फैन मैंने रोटेट करवा रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे देखिएगा आप, यहाँ पे, तो यहाँ पे हुआ क्या, बिल्कुल वही कि आपका वाटर जो भी रॉ वाटर से फ्लश मिक्सिंग से कहाँ पे आ रहा है, फ्लकुलेशन बेसन में आ रहा है। तो यहाँ से जो भी फ्लश मिक्सिंग से जो भी वाटर आपका एंटर हुआ तो वो भी किससे कनेक्ट है, यहाँ पे आपके पास वही कि ये किससे कनेक्ट है सर, ये हमारी आपके पास कनेक्टेड है किसके साथ, एक यहाँ पे लगाई गई है मैंने आपके पास इलेक्ट्रिक मोटर। तो ये क्या है आप मेरे पास, that is electric motor, electric motor, ठीक है, इलेक्ट्रिक मोटर। और ये क्या लगाए गए मैंने यहाँ पे, ये आपको दिखाई दे रहा है that is baffle wall. ये क्या लगाए गए यहाँ पे, बफल वॉल। क्या लगाए गए मैंने, that is baffle wall, जो आपके मिक्सिंग को क्या क्रिएट करते हैं, हिंड्रेंस क्रिएट करते हैं, ताकि आपके फ्लो कैसा रह सके, यहाँ पे यूनिफॉर्म रह सके, ठीक है। अब मैंने यहाँ पे जो इलेक्ट्रिक मोटर से कनेक्ट है मेरा इंपेलर, तो ये क्या है मेरे यहाँ पर इंपेलर है, that is impeller, impeller shaft. ये क्या है आपके पास, इंपेलर शाफ्ट। और इंपेलर शाफ्ट आपसे किससे कनेक्ट है, वो फैन से कनेक्ट है, तो इसको मैं नाम दूंगा that is, ये है आपके पास that is impeller, इसको इंपेलर बोला जाएगा, या एक प्रकार से पैडल बोल दूं मैं इसको, ठीक है। इनको क्या बोल सकते हैं, इंपेलर बोल दो, या इसको मैं पैडल बोल देता हूं। यहाँ पे क्या बोल देता हूं, पैडल।
ठीक है, ये आपके पास पैडल है कुछ इस प्रकार से, ये पैडल है, क्या है ये भाई, पैडल है। आपके पास क्या है सर, इलेक्ट्रिक मोटर आपसे कनेक्टेड है इंपेलर शाफ्ट से और इंपेलर शाफ्ट कनेक्टेड है आपके पैडल से, ठीक है, मतलब एक फैन ही होगा उस प्रकार से। तो ये क्या कर रहा होगा, तेजी से रोटेट हो रहा होगा। अब देखिएगा जो आपका पहला फैन होगा, पहला पैडल होगा, उसकी कोई ना कोई स्पीड होगी, तो उस स्पीड को नाम दे देता हूं मैं that is G1, यानी G1 क्या है, टेम्पोरियल मीन वेलोसिटी। उसी तरह से सर दूसरे की जो स्पीड होगी वो उससे थोड़ी कम होगी, यानी कि जो आपका पहला इंपेलर होगा और पहला पैडल होगा उसकी स्पीड आपके पास बहुत ज़्यादा होनी चाहिए। अगर इसकी स्पीड ज़्यादा होगी तो यहाँ पे एक क्या बनेगा, उसी तरह के पार्टिकल्स, कोलाइडल पार्टिकल्स एक बड़े पार्टिकल्स में कन्वर्ट होने की कोशिश करेंगे, तो यहाँ पे जल्दी से जल्दी सारे पार्टिकल रोटेशन में आए होंगे और वैसे ही फर्दर दूसरे स्टेज पे गए होंगे। सेकेंड स्टेज में हमने वेलोसिटी थोड़ी कम कर दी, क्योंकि सर जब हमारे पास G1 time की स्पीड थी तो उस समय हमारे पास जितने भी स्मॉल स्मॉल पार्टिकल्स थे वो क्या करने की कोशिश की उन्होंने, फ्लॉक बनाने की कोशिश की होगी। बट सर जैसे ही हम जी टाइम, अब फ्लॉक तो बन गया है, अब जैसे ही सर हम जी टाइम पे गए तो हमने वेलोसिटी को थोड़ा कम कर दिया, तो यहाँ पे क्या हुआ आपके पास, यहाँ पे आपके पास लार्ज फ्लॉक बनना शुरू हुआ, लार्ज फ्लॉक बनने शुरू हुए और लार्ज फ्लॉक, और जैसे जैसे सर हम एंड पे आए तो एंड पे आते आते हमारा एक पूरा बिगर साइज का फ्लॉक बन गया। तो आते आते यहाँ पे क्या बन गया, एक वेरी बिगर, बहुत बड़ा साइज का क्या बन गया आपका, फ्लॉक बन गया होगा। अब जब बड़ा साइज का फ्लॉक बन गया होगा तो इसको आप इजीली क्या कर सकते हैं, रिमूव कर सकते हैं। तो पहले फ्लॉक की जो आपके पास जो वेलोसिटी रही होगी वो क्या रही होगी, कम रही होगी, ज़्यादा रही होगी। पहले की हाई स्पीड मतलब ज़्यादा रही होगी। जैसे जैसे हम स्टेजेस वाइज आगे चलते गए हम मीडियम कम रखते गए, क्योंकि हमें क्या देखिएगा, अगर ये हाई स्पीड अगर आपके पास स्टार्टिंग इनिशियल में हाई रही और मिडल स्टेज पे, मिड स्टेज पे आते भी हाई रहेगी, तो आपका यहाँ पे जो फ्लॉक पार्टिकल्स बना था, यानी कि जो फ्लॉक मतलब आपके पास कुछ इस टाइप का फ्लॉक बना था, अब ये फ्लॉक क्या हो जाएगा आपका, टूट जाएगा, ब्रेक हो जाएगा, और ब्रेक हो जाएगा तो कुछ ऐसा हो जाएगा। तो हम नहीं चाहते कि हमारा ये जो फ्लॉक हो वो ब्रेक हो। हम क्या चाहते हैं कि सर ये फ्लॉक हमारा कैसा बने, सर ऐसा बना, ऐसे ऐसे बना था आपके पास, ये फ्लॉक और ज़्यादा अच्छे से बनता जाए और सर इसके साथ और ज़्यादा कोलाइडल पार्टिकल्स आके चिपकते जाएं। तो इसीलिए मैंने यहाँ पे जो जी है मेरे पास टेम्पोरियल मीन वेलोसिटी ग्रेडियंट है वो क्या रखी, इनिशियल में ज़्यादा रखी, और जैसे जैसे मैं आगे बढ़ता गया तो मेरी स्पीड क्या हो गई, कम हो गई। ठीक है, ताकि मुझे क्या मिल सके, एक फ्लॉक पार्टिकल्स मिल सके, एक बड़ा पार्टिकल्स मिल सके। जब मुझे इस टाइप का फ्लॉक मिलेगा तो इजीली वो सेटल हो जाएगा, आपके सेटल हो जाएगा तो उसको रिमूव करना क्या हो जाएगा, इजीली रिमूव हो जाएगा। क्लियर है? तो आइए देखते हैं इसके बारे में हमने क्या हिस्ट्री बोलती है इसमें, क्या बोलता है कि it is basically slow mixing process. यहाँ पे इससे पिछले वाले में आपके पास क्या हो रहा था, मैकेनिकल मिक्सचर्स में आपके पास काफ़ी ज़्यादा क्या हो रहा था, फास्ट मिक्सिंग हो रही थी। बट यहाँ पे जो फ्लकुलेशन में हम जो मिक्सिंग करते हैं वो कैसे करते हैं, काफ़ी स्लोली प्रोसेस से करते हैं डियर। क्लियर है? In which destabilize the colloidal particles are brought intermediate contact to form bigger group of the particles। इसमें क्या करते हैं कि जिन पार्टिकल का डिस्टेबलाइजेशन हो गया, यानी कि उनका रिपल्सिव फोर्स कम हो गया, और फिर हम उनका क्या करने की कोशिश करते हैं, उनको एग्लोमरेशन करने की कोशिश करते हैं। एग्लोमरेशन मतलब छोटे पार्टिकल्स को बड़ा करने की कोशिश करते हैं। तो ये भी हम लिख सकते हैं, कोई बात नहीं। जो nature of the flocculant, nature of the floc है वो किस पे डिपेंड करते हैं, वो टेम्पोरियल मीन वेलोसिटी पे, ग्रेडियंट पे एंड डिटेंशन टाइम पे डिपेंड करते हैं। और याद रखना यहाँ पे कि जो यहाँ पे जी और TD, जी क्या है temporal mean velocity gradient and TD है डिटेंशन टाइम, क्या रहता है, कांस्टेंट रहता है। क्या रहता है यहाँ पे, कांस्टेंट रहता है। क्लियर है? अगर सर जी बढ़ा, अगर जी आपका बढ़ेगा, अगर जी यहाँ पे बढ़ा तो ऑब्वियसली बात है उसका डिटेंशन टाइम मतलब TD कम हुआ। TD कम होने से क्या हो जाएगा, उसके अंदर किस तरह का फ्लॉक बनना शुरू होगा। ओके, तो आपके पास यहाँ पे अगर जैसे जैसे अगर टेम्पोरियल मीन वेलोसिटी ग्रेडियंट बढ़ा, डिटेंशन टाइम कम रहा, तो यहाँ पे आपके पास small and dense particles बनेंगे, स्मॉल एंड डेंस फ्लॉक बनेगा। कैसा बनेगा, डेंस फ्लॉक बनेगा। डेंस फ्लॉक को आप लाइट फ्लॉक भी, सॉरी हैवी फ्लॉक भी बोल सकते हैं, हैवी फ्लॉक। और जैसे जैसे सर जी आपका, अब जी बढ़ गया आपके पास, उसी तरह से अगर जी घटा आपके पास और TD बढ़ गया, डिटेंशन टाइम बढ़ गया, तो आपके पास क्या बनेगा यहाँ पे, तो इस कंडीशन में आपका स्मॉल की जगह लार्जर, लार्जर एंड किस तरह का बनेगा, लाइट फ्लॉक बनेगा, लाइट फ्लॉक बनेगा, ठीक है, लाइट फ्लॉक बनेगा। क्लियर है? तो this is the very very important कि किस तरह के फ्लॉक बनेंगे यहाँ पे, ये क्वेश्चंस अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है, क्लियर है। तो ये पॉइंट्स है जो आपको यहाँ पे कभी कभी एग्जामिनर पूछ सकता है, तो इसको क्या कर लेते हैं हम, अंडरलाइन कर लेते हैं, ठीक है। तो this is the very very important point. नहीं आ रहे हैं कोई बात नहीं, आपको ऐसे ही हम इनको रहने देंगे। क्लियर है? तो ये तो है आपके पास बेसिकली। अब ध्यान दीजिएगा यहाँ पे सर, यहाँ पे जी का रिलेशन तो आपको पहले से ही मैंने बता दिया कि टेम्पोरियल मीन वेलोसिटी ग्रेडियंट क्या होता है। अब देखिएगा यहाँ पे, ये आपका यहाँ पे पैडल है। फॉर एग्जाम्पल देखिएगा यहाँ पे आपका कुछ पैडल कुछ इस तरह से ये पैडल है, मान लेते हैं ये पैडल है आपके पास, ये that is pedal है। इस पे पैडल पे कोई अमाउंट का रोटेट होगा that is W amount, उससे कोई ओमेगा रोटेशन होगा W, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ हो सकता है, कुछ आपके पास पार्टिकल का साइज होगा, मान लेते ही ये हमारे पास है, तो जो यहाँ पे ये ओमेगा रोटेट हो रहा होगा कुछ इस प्रकार से, तो जो यहाँ पे ड्रैग फोर्स लग रहा होगा वो किस वर्ड लग रहा होगा, डाउनवर्ड, यानी कि जो ड्रैग फोर्स होगा वो आपका क्या होगा, डाउनवर्ड होगा, और इसकी कोई ना कोई यहाँ पे रिलेटिव वेलोसिटी भी होगी that is VR। इसकी कोई ना कोई क्या होगी, रिलेटिव वेलोसिटी भी होगी। ये चीज मैं यहां से देखिएगा, ये आप यहां पे क्या होगा कि इस पैडल की जब ये पैडल रोटेट कर रहा होगा तो इसका कोई ना किसी ना किसी ओमेगा से रोटेट कर रहा होगा। जब किसी ओमेगा से रोटेट कर रहा होगा तो पार्टिकल की यहाँ पे कोई ना कोई सेटलिंग वेलोसिटी भी होगी, VR relative velocity भी होगी। रिलेटिव वेलोसिटी होगी तो वहां पे कोई ना कोई फोर्स भी एक्ट कर रहा होगा डाउनवर्ड, और जो भी फोर्स यहाँ पे एक्ट कर रहा होगा that is drag force. Clear है? तो यहाँ पे अब हम देखते हैं, अगर ये रिलेशन आपको देखते हैं कि पावर अगर देखा जाए तो पावर का तो आप सभी को पता है, तो ड्रैग फोर्स क्या हो जाता है यहाँ पे, FD जो यहाँ पे हो जाती है 1/2 CD is mu A into VR square. VR क्या है आपके पास, रिलेटिव वेलोसिटी, ठीक है। उसी तरह से अब ये तो हो गया FD, तो पावर क्या हो जाएगा आपके पास, यहाँ पे पावर होता है आपके पास फोर्स इंटू वेलोसिटी, तो that is force क्या है, drag force FD into velocity, velocity कौन सी है सर, VR, तो that is VR। तो पुट करेंगे तो आपके पास क्या आ जाएगा, तो पुट करेंगे FD की value 1/2 is CD is mu sorry density into area is VR by Q, तो आपके पास ये आ जाएगा final relation, this is the final relation. Clear है? तो ये चीज को याद रखना कि ये वाला रिलेशन जो आपके लिए काफी हेल्पफुल है। हो सकता है आपके क्वेश्चंस करवाऊंगा तो क्वेश्चन में ये चीज आपकी क्लियर हो जाएगी। क्लियर है? तो यहां तक का मामला हमारा क्लियर हो गया। आगे देखते हैं कि larger and denser floc are easily remove in the tank. ठीक है कि जितने ज्यादा आपके पास लार्जर फ्लॉक बनेंगे, लार्जर फ्लॉक बनने से क्या होगा कि वो इजीली आपके टैंक से रिमूव हो जाएंगे। In this mixing the temporal mean velocity gradient is varies. इसमें क्या होता है, इसमें जो टेम्पोरियल मीन वेलोसिटी क्या हो रही है आपकी, वेरी कर रही है। अब कैसे वेरी कर रही है अभी देखिएगा, ये भी वेरी कर रही है फ्रॉम इनलेट टू आउटलेट। अब देखिएगा यहाँ पे कैसे वेरी कर रही है सर, ये हाई स्पीड था तो इसकी कोई ना कोई G1 थी, ये आपके पास मीडियम स्पीड का था तो इसको मैं G2 बोल देता हूँ, ये आपके पास लो स्पीड का था तो इसको मैं G3 बोल देता हूँ। ठीक है, यानी कि आपके पास यहाँ पे क्या कर रही है, वेरी करी। वेरी मतलब कुछ इस प्रकार से वेरी कर रही है, वो देखिएगा कि मान लेते हैं आपके पास यहाँ पे इनिशियल स्टेज पे थी आपके पास that is G1 fine, और एक मिड स्टेज पे थी आपके पास that is G2 and final stage पे थी आपके पास that is G3। ये कहां से जा रही थी, आपके इनलेट से, जब आप इनलेट से आउटलेट की तरफ जा रहे थे तो हमारे पास इस प्रकार की टेम्पोरियल मीन वेलोसिटी थी। अगर इस प्रकार की टेम्पोरियल मीन वेलोसिटी थी तो उसको हम बोलते हैं टेपर्ड फ्लकुलेंट। तो जो भी यहाँ पे ये G1 से लेके G3 के वेरिएशन को क्या बोला जाता है, that variation is known as tapered flocculant. Tapered flocculant क्या बोला जाता है? टेपर्ड फ्लकुलेंट बोला जाता है। कुछ नहीं है कि जो आपका इनलेट से आउटलेट में जो जी में जो वेरिएशन हो रहा है, that variation is known as tapered flocculant. Clear है? तो मैंने यही लिखा है कि this mixing of temporal mean velocity gradient varies from inlet to outlet. तो इसकी जो रेशो होती है G1 to G3 is equal to 2 होता है। तो यहां से सिंपल सा रिलेशन है कि G1 is equal to 2 times of G3 होता है, कि G1 कितना होता है आपके पास 2 टाइम्स ऑफ G3 होता है। क्लियर है? इसकी G1 की जो स्पीड होती है वो क्या होती है आपके पास? हाई होती है, ये सबसे ज्यादा हाई है, ये मीडियम होता है आपके पास, और ये आपके पास लो होता है। क्लियर है? तो this is the relation. और such flocculation in water G varies is called tapered flocculant. और जब इस जी के वेरीज से जो भी फ्लक्चुएशन होता है उसको बोला जाता है टेपर्ड फ्लकुलेंट। क्या बोला जाता है? टेपर्ड फ्लकुलेंट बोला जाता है। ठीक है, तो ये बात ध्यान में रखना आपने, टेपर्ड फ्लकुलेंट। क्लियर है? आइए अब देखते हैं नेक्स्ट। अब इसमें देखिएगा कि सर जो GTD रहता है, यहाँ पे G क्या है आपके पास? Temporal mean velocity gradient, TD है डिटेंशन टाइम, हमेशा यहाँ पे कांस्टेंट रहेगा, और G जो वेरीज करेगा वो 20 to 40 second के बीच में वेरी करेगा। यहाँ पे GTD का मतलब, कांस्टेंट का मतलब क्या है कि जो भी आपके फ्लॉक पार्टिकल्स है वो अब इजीली रिमूव हो गए। क्लियर है? डिटेंशन टाइम रहता है यहाँ पे 10 to 30 minute का, और डेप्थ ऑफ the tank रहती है 2 से 4 मीटर की, और G1 और G3 रहता है रेशो 2, यानी कि G1 is equal to 2 times of G3। Clear है? ये क्वेश्चन है, एग्जामिनर आपसे अक्सर पूछ लेता है इन टाइप के क्वेश्चंस को, तो इसीलिए मैंने आपको ये एक बॉक्स में कवर कर दिया है। आइए अब देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट रहता है आपका सेडिमेंटेशन। लास्ट प्रोसेस रहता है आपका सेडिमेंटेशन टैंक। ठीक है, वैसे तो ये प्लेन सेडिमेंटेशन की तरह ही था, जैसे हमने प्लेन सेडिमेंटेशन था, प्लेन सेडिमेंटेशन यूनिट, ठीक है, बट अगर जो PST था आपका प्राइमरी सेडिमेंटेशन टैंक जो हम स्टडी कर रहा था वो बेस था आपका सेटलिंग टाइप नंबर 1। ये सेटलिंग जो है आपके पास ही मैं आगे बताता हूं आपको जब हम क्या स्टडी करते हैं वेस्ट वाटर, बट कोई बात नहीं, यहाँ पे भी बता देता हूं। आपके पास 4 टाइप की सेटलिंग होती है। डिस्क्रीट सेटलिंग होती है आपके पास, फ्लकुलेंट सेटलिंग होती है, हिंडर्ड सेटलिंग होती है आपके पास, और कंप्रेशन सेटलिंग होती है। क्लियर है? अगर हम PST की बात करते हैं, प्राइमरी सेडिमेंटेशन टैंक की बात करते हैं, तो उसके अंदर आपकी डिस्क्रीट सेटलिंग होती है, और जो आपके पास ये वाला सेडिमेंटेशन टैंक होता है इसके अंदर जो सेटलिंग होती है वो फ्लकुलेंट सेटलिंग होती है। तो देखिएगा Sedimentation employed the follow of type 2 settling. ये दो टाइप मतलब टू टाइप की सेटलिंग को फॉलो करता है और टू टाइप की सेटलिंग को हम क्या बोलते हैं, फ्लकुलेंट बोलते हैं, सॉरी फ्लकुलेंट सेटलिंग बोलते हैं। Type 2 settling deals with the flocculent particles. किसके साथ डील करती है? फ्लकुलेंट पार्टिकल्स के साथ डील करती है। सेटलमेंट डाइल्यूट इन सस्पेंशन, ठीक है। तो ये जो फ्लकुलेंट पार्टिकल्स होते हैं ये कैसे होते हैं? Are the one which change the size, जिसका साइज भी चेंज हो सकता है, मास भी चेंज हो सकता है और स्पेसिफिक ग्रेविटी भी चेंज हो सकता है with time and space. Clear है। और इसका जो SLR रहता है 20 to 30 metre cube per day metre square रहता है। SLR क्या है यहाँ पे? सरफेस लोडिंग रेट। और डिटेंशन टाइम कितना रहेगा यहाँ पे? 2 to 4 minute का रहेगा। तो इस प्रकार से ये सेडिमेंटेशन यूनिट भी आपका होना। और इसमें क्या करना आपका कि जो भी फ्लो हो रहा है उन फ्लो को क्या करवाना, सबको सेटल हो गए अब आपके बाहर निकाल देना है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट, उसके बाद आपके पास कुछ ये रिलेशंस मैं लेके आया हूं, very very important relation between turbidity, alkalinity and dose of coagulant. Clear है। तो इस रिलेशन को पढ़िए कि अगर आपके पास टर्बिडिटी हाई हो तो एल्केनिटी लो हो, टर्बिडिटी हाई हो और एल्केनिटी लो हो तो वहां पे डोज ऑफ कोगुलेंट क्या देना, स्मॉल दोगे या लार्ज दोगे, तो वहां पे आपका जो कोगुलेंट रहेगा वो क्या रहेगा, स्मॉल रहेगा। और वहां पे जो मैकेनिज्म रहेगा प्रीडोमिनेंट वो एब्जॉर्प्शन एंड चार्ज न्यूट्रलाइजेशन का रहेगा। मैंने आपको बताया था कि एक आयनिक लेयर होता है, दूसरा एब्जॉर्प्शन एंड चार्ज न्यूट्रलाइजेशन होता है, ठीक है। मैंने चार मैकेनिज्म बताए थे। अगर आपके वाटर के अंदर हाई टर्बिडिटी हुई, लो एल्केनिटी हुई, तो वहां पे डोज ऑफ कोगुलेंट क्या देना आपको, स्मॉल देना है। और प्रीडोमिनेंट ऑफ मैकेनिज्म क्या रहेगा वहां पे, एब्जॉर्प्शन चार्ज न्यूट्रलाइजेशन। अगर सर टर्बिडिटी भी हाई हुई और अल्कलिनिटी भी हाई हुई तो आपको डोज ऑफ कोगुलेंट क्या देना है, हाई लार्ज देना है, ज्यादा देना है। और वहां पे हम क्या करेंगे, स्वीप कोगुलेशन करेंगे। स्वीप कोगुलेशन क्या कि जो आपके पास वहां पे एल्युमिनियम हाइड्रोक्साइड AlOH thrice जो फॉर्म हुआ था, ठीक है, वो किस पे फॉर्म आया, प्रेसिपिटेट की फॉर्म में हुआ था, तो उस तरह से कुछ रिलेशन आएगा। उसके बाद सर अगर वाटर की टर्बिडिटी लो है बट उसकी एल्काइनिटी हाई है, एल्कनिटी के लिए हम क्या करते हैं कि अगर आपके वाटर एल्काइन नहीं है तो हम सर उसमें लाइम ऐड करते थे ताकि हमें क्या बन जाए, वो एल्काइन बन जाए। तो उस केस में आपका डोज ऑफ कोगुलेंट क्या रहेगा, मॉडरेट रहेगा, ठीक है। और इसके लिए आप एब्जॉर्प्शन चार्ज न्यूट्रलाइजेशन भी करोगे और स्वीप ऑफ कोगुलेशन भी करोगे। 1 एंड 2 दोनों स्टेप आपके लिए इफेक्टिव रहेंगे। क्लियर है। अगर सर टर्बिडिटी भी लो है, एल्कनिटी भी लो है, तो उस केस में can not be coagulated for any amount of dose. तो ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपकी टर्बिडिटी भी लो हो और एल्किनिटी भी लो हो, तो उस केस में आप किसी भी कोगुलेंट के अमाउंट को डिटरमाइन नहीं कर पाओगे। तो ये क्वेश्चंस पूछा जाएगा, high turbidity low alkalinity dose coagulant are small या लार्ज, तो स्मॉल, और मैकेनिज्म भी पूछ लेंगे तो पूछ लेंगे आपके पास। अब देखिएगा, अगर आपके पास नोट में लिखा है कि लो टर्बिड हो या लो एल्कली वाटर हो कन्वर्टेड इनटू, तो उसको आप किस में कन्वर्ट करेंगे? देखिएगा, high turbid and low alkaline water by adding bentonite clay. तो आप उसमें क्या ऐड करोगे? बेंटोनाइट क्ले ऐड करेंगे। अगर आपके पास हाई टर्बिड है और लो एल्काइन वाटर है तो आप क्या ऐड करोगे? बेंटोनाइट क्ले है। अगर आपके पास लो टर्बाइड है और हाई एल्काइन है तो आप ऐड करेंगे लाइम। क्लियर है? ये क्वेश्चंस पूछे जाते हैं कि आपको लो टर्बिड को लो एल्कली वाटर को जब कन्वर्ट करना हो तो कैसे कन्वर्ट करेंगे। जैसे high turbid low alkaline water तो एडिंग the bentonite clay. उल्टा हो गया, हाई की जगह लो हो गया और लो की जगह हाई हो गया, तो आपको ऐड करना होगा लाइम के ऐड करना होगा। तो this is the very very important chart, और ये चार्ट इतना इंपॉर्टेंट है कि यहाँ से आपके क्वेश्चंस काफी पूछे जाएंगे। क्लियर है? तो इस तरह से यहाँ पे जितने भी आपके पास सेकंड जो हमारा था सेडिमेंटेशन एडिड विद कोगुलेशन वो कंप्लीट हो जाता है। इसके बाद जो हम करेंगे अपना आगे का प्रोसेस that is filtration, तो इसको हम अगले वीडियोस में कवर करेंगे गाइस।